हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम Durga Puja पे Essay स्टडी करेंगे। इस वीडियो में हम 10 lines essay on Durga Puja पे स्टडी करेंगे, जो क्या है, बहुत ही एक कॉमन टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Durga Puja, 10 lines on Durga Puja. इस वीडियो में हम 10 लाइन से क्या करेंगे, ब्रीफ में Durga Puja के बारे में जानेंगे। ये क्या है, एक Essay है। एग्जाम में भी अगर कभी Durga Puja पे Essay आए तो आप इसे लिख सकते हो। Durga Puja is an annual festival of the Hindus and is celebrated with great zeal and excitement. कह रहा है Durga Puja एक क्या है, हिंदुओं का वार्षिक त्योहार है, मतलब ये साल में एक बार आता है, एनुअल फेस्टिवल है और इसे बहुत उत्साह के साथ क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। The this festival is celebrated traditionally to worship goddess Durga as a symbol of power. ये जो फेस्टिवल है, ये जो त्योहार है, इस त्योहार में हम दुर्गा, माँ दुर्गा की पूजा करते हैं और माँ दुर्गा शक्ति की प्रतीक है। किसकी प्रतीक है? तो शक्ति की। तो क्या हुआ, इस पूजा में हम देवी दुर्गा की पूजा करते हैं जो शक्ति की क्या है, प्रतीक है। Next, this festival is considered to celebrate the victory of good over evil. कह रहा है ये फेस्टिवल को हम क्यों मनाते हैं, तो यह फेस्टिवल ऐसा माना जाता है कि हम इसे इसलिए मनाते हैं क्योंकि क्या हुई थी, अच्छाई की बुराई पे जीत हुई थी, तो इसलिए इस खुशी में हम लोग क्या करते हैं, Durga Puja सेलिब्रेट करते हैं। During this time goddess Durga defeated the evil Mahishasura and brought peace. कह रहा है ये समय है जो Durga Puja का जो नवरात्रि समय है, ये वो समय है जिस समय गॉडेस दुर्गा, देवी दुर्गा एक दुष्ट महिषासुर को हराया और क्या की, शांति की स्थापना की। तो इस खुशी में हम लोग क्या करते हैं, Durga Puja सेलिब्रेट करते हैं। This festival unites people and is celebrated widely in Bengal. यह त्योहार क्या करता है, लोगों को जोड़ता है और यह मुख्य तौर पर मतलब कहाँ पे मनाया जाता है, तो ये बंगाल में मुख्य तौर पे मनाया जाता है। ऐसे तो पूरे कंट्री में ही इसे बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ हम Durga Puja सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन ये जो सबसे ज्यादा वाइडली स्प्रेड, जो सबसे ज्यादा क्या क्या फेमस जो पूजा है वो कहाँ का है, तो वो है हमारा बंगाल का।
This festival brings a feeling of hope and positivity as the god, sorry, as the good takes over evil. कह रहा है ये जो फेस्टिवल है क्या करता है, हम लोग के अंदर आशा को भरता है, हमारे अंदर पॉजिटिविटी को लाता है। क्यों? क्योंकि इस फेस्टिवल जो है इसमें इस समय पे क्या हुआ था, अच्छाई की जीत क्या हुई थी, बुराई से अच्छाई की जीत हुई थी। तो इस वजह से ये फेस्टिवल क्या करता है, हमारे अंदर होप और पॉजिटिविटी को भर देता है। Next, the cities are decked up beautifully with lights, banners, hoardings and other decorations with pandals everywhere. कह रहा है ये जो समय है Durga Puja, उसमें पूरे शहरों को क्या होता है, बहुत ही सुंदर तरीके से सजा सजा होता है, लाइट से, बैनर से, और चारों तरफ क्या रहता है, हर जगह पंडाल ही बना रहता है। और उस तरह से क्या होता है, पूरा सिटी क्या होता है, बहुत ही सुंदर सज जाता है नवरात्रि के समय। आगे देखते हैं next point. People living abroad visit their ancestral home during this time and like to spend quality time with their families. कह रहे हैं जो लोग क्या रहते हैं, विदेश में रहते हैं, वो इस समय पे अपने घर आते हैं और वो अपने फैमिली के साथ समय बिताना क्या करते हैं, पसंद करते हैं। ये ऐसा समय है जब क्या करते हैं, जो लोग बाहर रहते हैं वो अपने घर आते हैं और क्वालिटी टाइम अपने फैमिली के साथ स्पेंड करते हैं। People gift new clothes to friend and relatives. लोग क्या करते हैं, गिफ्ट करते हैं नए कपड़े अपने फ्रेंड्स को और रिलेटिव्स को। On the last day, Devi Durga's idols are immersed in water, which leaves everyone sad. और लास्ट दिन, अंतिम दिन, देवी दुर्गा का जो आइडल्स होता है, जो मूर्ति होता है, उसे हम पानी में विसर्जन करते हैं और इससे सारे लोग दुखी हो जाते हैं। And they again start looking up to another year of wait. और वो फिर से दूसरे साल का इंतजार करने लगते हैं कि नेक्स्ट ईयर फिर से हम वही एक्साइटमेंट, वही खुशी, वही उत्साह के साथ फिर से हम क्या करेंगे, Durga Puja सेलिब्रेट करेंगे। तो इस तरीके से हमने इस वीडियो में दस लाइन इससे, sorry, 10linesessay study किया Durga Puja पे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी नया सीखा, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching this video.